कई विगत वर्षों से बंद पड़ा S.E.C.L. होस्पिटल स्वास्त केंद्रों पर ताला मार कर शाष के अधिकारी जंता के साथ नाइंसाफी कर शाष के अधिकारी को कई बार अवगत कराने के बाद भी उनकी आँखें बन आपत कालीन में भी कोई उपचार की वेवस्था नहीं स्वास्त केंद्रों होने के बावजूत भी उस पर ताला लगा मेंता है नमस्कार मैं हूँ विनीता और आप देख रहे हैं प्रातितर पनियूस चिर्मिरी छेतर के कोई भी बीमार मरीजों की कोई भी उपचार की वेवस्था नहीं ऐसे में जनता को बहुत तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है कोरिया कौलियारी के जनता इस मस्यां से जूझ रही है इन्हें अपनी बिमारियों के उपचारों के लिए 5 किलोमेटर की दूरी तै करनी पड़ती है चिर्मिरी नगर निगम है नगर निगम के अंतरगत कोरिया कॉलिरी भी आता है कोरिया कॉलिरी में पुराना S.E.C.L. हॉस्पिटल था जो कई विगत वर्षों से बंद पड़ा हुआ है कोरिया कॉलिरी के अंतरगत आमा नाला नाम का एक जगह है वहां स्वास्त केंद्र होने के बावजूद भी उस भवन पर ताला लगार मिलता है ये दोनों भवन की हालत आज जरजर स्तिती में होने जा रही है पर इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है शाशके अधिकारी को कई बार अवगत कराने के बाद भी उनकी आँखें बंद है आज के जमाने में घर पर हर व्यक्ती स्वास्त को लेकर चिंतित रहता है ऐसे में आपात कालीन में भी कोई उप्चार की वेवस्ता नहीं हो पा रही है ऐसे में स्वास्त केंद्रों पर ताला मार कर शाशके अधिकारी जनता के साथ नाइंसाफी कर रही है जनता का बहुत बड़ा सवाल है कि स्वास्त केंद्रों की वेवस्था क्यों नहीं कराई जा रही है गरवती महिलाओं को ले जाने में काफी दिपकतों का सामना करना पड़ता है कभी कभी तो दुरगटना ग्रस तो लोगों की भी हालत गंबीर हो जाती है कई छोटे बच्चे भी बिना उपचार के पीड़त होकर बिमार पड़ जाते हैं ऐसा ही यहां की जनता बिमारियों का सामना करती है यहां के शाश के अधिकारी की आँखें अब तक खुल नहीं रही है क्या जनता ऐसे ही समस्याओं से सदा ही जूसती रहेगी क्या यह बहुत बड़ा सवाल नहीं है कोरिया कालरी के पाश्वत तेश नाराइन सिंग ने भी यह समस्याओं को लेकर चर्चा की अनुस्ष प्रजापती और नरेश के साथ भी चर्चा पर विशेश बाते हुए स्वास्त को लेकर इसके बावजूद भी शाष के अधिकारियों की भी आखें बंध हैं विगद 15 वर्षे उसे तो एसी सेल का हस्वीटल बंध है राज सासं के दौरा एक हस्वीटल बनाया गया जो कि खुरसियम में इसका भी थै लेकिन आज तक उसका ताला नहीं खुल पाया थोड़ा सा सासं प्रसासं को आउगत कराने से यह हुआ कि जो जच्चे बच्चे को टीका लगता है उसके लिए मंगलवार के दिन नर्स के बेज दिया जाता है कि आप वहाँ पर टीका करन कर दो उसके बाद उसका सटर फिर एक हपता के लिए बंद हो जाता है स्वास्त को लेकि हम लोग यहां इतने दुखी हैं कि यहां कईयों की मौत हो गई अकस्मीक पास में नहीं किसी county प्रव्लब हैं किसी को प्रव्य प्रवल है किसी को सुगर का है उनको यहां पर स्ववेख возьुबद है जीरोग के माध्यप से मालीची हम लोग ट्रस्थ हैं और यहां से घर हमको जाना यहां एक हस्पिटल कम से कम दोनों कमबाइन करके ही चला दें ताकि यहां से 10-12,000 की जो आबादी है वो लाभामति हो सके बताया जा रहा है यहां दो स्वास केंड्र से ओन बन इसके बारे में क्या चाहते है यह बिल्दिंग बना हुआ है दो बिल्डिंग बना हुआ है लेकिन आज तक वह साथ आठ साल करीब दस साल हो गया होगा लेकिन आज तक वह स्वास्त के में कोई उपचार का काम अभी तक चालू नहीं किया गया बिलकुल निगम में मैंने अपने पत्र के माध्यम से निगम को मैंने आउगत कराया है कि यह स्वास्त के वावन प्रयाप्त मात्रा में अपने है तो वहां कम से कम डाक्टर या नर्स को बठाया जाए ताकि लोगों को उसका सुविधा उपचार के लिए मिल सके